Welcome to exam Vivechna. तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हमारे चैनल में आपकी LT Commission की तैयारी करवाई जा रही है। तो जो आज से हम इसकी क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं, LT Commission टारगेट 2022, ठीक है ना, इसी के उद्देश्य से हम अपनी आज की क्लास को स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले तो मैं आप सभी को कहना चाहूँगा, बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो हर एक वीडियो में ये कमेंट करते हैं कि सर नेक्स्ट कमीशन कब आएगा, कब कमीशन आ रहा है, क्या हो रहा है, इस तरह की बातें करते रहते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको डिमोरलाइज नहीं करना चाहता, बस ये बताना चाहता हूँ कि आपको अपनी तैयारी पे फोकस करना है, ये नहीं देखना है कि कमीशन कब आ रहा है। आप जितने समय से अपनी तैयारी को करते रहोगे, जितना उसमें दृढ़ता से अपना हंड्रेड परसेंट देते रहोगे, वो आपको ज़्यादा लाभ देगा। ये आपको ज़्यादा मैटर नहीं रखता कि आपको कब आपको पेपर देना है, मैटर ये करता है कि आप कब से अपनी तैयारी कर रहे हो। इसलिए डेट को छोड़कर अपनी प्रिपरेशन पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है ना। तो आज से हम अपनी तैयारी भी करेंगे, LT Commission की भी करेंगे। तो ये हमारा क्लास बंद होगी, ठीक है ना, इसका आपने ध्यान रखना है। हाँ, इसी के साथ आपको बता दूं, अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ नहीं जुड़े हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ प्रश्न पूछा गया है, नाम हमारा खाक है, हम खाकी बंदे, खाकी से पैदा किए अति गाफिल गंदे।
यहाँ पर जो पहला
तो जो ये प्रमुख पंक्ति है, बताना है इस पंक्ति के रचनाकार का नाम क्या होगा। तो ये पंक्ति हो जाएगी मलूकदास की। तो जो मलूकदास है ये हमारे संत काव्यधारा से संबंधित हैं। जो संत काव्यधारा है भक्तिकाल के अंतर्गत आती है। आपको पता होगा जो भक्तिकाल है उसे चार भागों में विभाजित किया जाता है। पहले तो उसे दो भागों में विभाजित किया जाता है, एक होगा आपका निर्गुण काव्यधारा, एक होगा सगुण काव्यधारा। तो जो निर्गुण काव्यधारा है उसे भी आगे दो भागों में विभाजित किया जाता है, एक होगा आपका संत काव्यधारा और दूसरा होगा आपका सूफी काव्यधारा। इसी तरह से जो सगुण काव्यधारा है उसे भी दो भागों में विभाजित किया जाता है, एक होगा कृष्ण भक्ति काव्यधारा और दूसरा होगा राम भक्ति काव्यधारा। इसी तरह से आपको याद रखनी है ये तथ्य, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर थोड़े से आपको टॉपिक्स बता देता हूँ और क्या क्या है। ये देखिए, इस प्रश्न का उत्तर तो ये हो जाएगा मल्लूकदास। तो जो मलूकदास है ये संत काव्यधारा से संबंधित हैं। सुंदरदास ये भी संत काव्यधारा से संबंधित हैं। जो नामदेव है ये भी संत काव्यधारा से संबंधित है, पर इन्होंने एक तरह से जो अपनी रचनाएं की हैं वो आपके सगुण भक्ति काव्यधारा से संबंधित रचना भी की है और संत काव्यधारा से संबंधित रचना भी की है। और जो लालदास हैं ये भी संत काव्य के, संत कवि के तौर पे जाने जाते हैं। अगला जो प्रश्न है यहाँ पर, इसमें आपको एक तरफ रचना दी गई है और दूसरी तरफ उसका नायक दिया गया है, तो इनका हमें मिलान करना है। तो चलिए करते हैं मिलान। तो जो मृगावती है तो ये बताना है इसके नायक का कौन होगा, इसका नायक। तो इसके नायक हो जाएंगे राजकुमार, एक का चार। फिर इसके पश्चात सत्यवती कथा होगी, तो इसके जो नायक हो जाएंगे ऋतुपर्ण हो जाएंगे। फिर है मधुमालती, इसके नायक हो जाएंगे मनोहर। और फिर जो रसरतन है अंत में, इसके नायक हो जाएंगे सोम।
तो यहाँ पर विकल्प भी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर छः, रुक्मणी पुनि वैसे ही मरी गई कुलवंती सत सौ सती भई, पंक्ति किस रचना से संबंधित रहेगी? तो ये पंक्ति हो जाएगी मृगावती से। छः का सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है सात, इसमें पूछा गया है समग्र रूप से पद्मावत अत्यंत उच्च कोटि का प्रबंध काव्य है जिसकी तुलना में रामचरितमानस और कामायनी जैसे कुछ काव्य ही रखे जा सकते हैं। ये कथन किसका होगा? तो ये कथन हो जाएगा यहाँ पर डॉक्टर नगेंद्र का। सातवें का सही विकल्प अ हो जाएगा। अगला प्रश्न है आठ, पद्मावत को हिंदी में अपने ढंग की अकेली ट्रेजिक कृति किस आलोचक ने माना है? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा बी, विजय देव नारायण शाही के द्वारा। तो जो विजय देव नारायण शाही है इन्होंने जायसी के ऊपर बहुत ही अच्छी रिसर्च की है, काफ़ी शोध पत्र भी इन्होंने प्रस्तुत किए हैं जायसी के ऊपर। अगर कभी आपको विजय देव नारायण शाही को पढ़ने का समय मिलता है तो अवश्य इन्हें पढ़िएगा, बहुत अच्छा काम इन्होंने किया है। बाकी जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल है इन्होंने भी इनके ऊपर काम किया है। आपके लिए प्रश्न छोड़ देता हूँ, आपने बताना है जो डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त है इनके इतिहास ग्रंथ का क्या नाम है। बहुत ही सुंदर इतिहास ग्रंथ है इनका। अगला प्रश्न है नौ, पुष्टि मार्ग का जहाज जात है सो जाको कछु लेना होए सो लो, ये जो पंक्ति है सूरदास की मृत्यु पर किसने कही थी? तो ये कही थी विट्ठलनाथ ने। यहाँ पर जो विकल्प बी है बिल्कुल सही हो जाएगा। तो सबसे पहले तो आपको ये याद रखना है कि जो पुष्टि मार्ग को जहाज जात हो सो जाको कछु लेना हो सो ले, ये पंक्ति किस आचार्य की मृत्यु पर कही गई थी? सूरदास की मृत्यु पर कही गई थी। ये आपको कैसे पता चलेगा? तो देखिए यहाँ पर पुष्टि मार्ग लिखा है, जो पुष्टि मार्ग है ये सूरदास से संबंधित है, ठीक है। फिर ये पंक्ति कही है विट्ठलनाथ ने। विट्ठलनाथ को आपको जानते ही होंगे, जो विट्ठलनाथ थे ये आपके वल्लभाचार्य जी के सुपुत्र थे, ठीक है, इसका भी आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है दस, इसमें पूछा गया है सूर के वात्सल्य भाव के पदों की विशेषता यह है कि उनको पढ़कर पाठक जीवन की नीरस और जटिल समस्याओं को भूलकर उनमें मग्न हो जाता है। ये कथन किसका होगा? तो ये कथन हो जाएगा डॉक्टर नगेंद्र का। दस का सही विकल्प यहाँ पर स हो जाएगा। आपने जितने भी कथन यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ सभी को नोट करके रखना है, क्योंकि इस तरह के कथन आपको बहुत ही कम देखने को मिलते हैं। अगला प्रश्न है ग्यारह, नंददास द्वारा रचित एक प्रकार का पर्याय कोश ग्रंथ कौन सा है? तो ये कोश ग्रंथ हो जाएगा विकल्प बी अनेकार्थ मंजरी।
इसके पश्चात आपको कई बार आपने परीक्षा में भी देखा होगा या आपने सुना भी होगा कि जो नंददास को जड़िया कवि भी कहा है, ठीक है ना। सीधा सीधा प्रश्न बन सकता है, निम्न में से किस कवि को जड़िया कवि कहा जाता है? तो ये हो जाएंगे नंददास। जो नंददास थे, ये जो पुष्टि मार्ग, ये आप अष्टसखा कहो, उसमें सबसे कनिष्ठ थे, कनिष्ठ थे, सबसे छोटे थे, ठीक है ना। इसका भी आपने ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है यहाँ पर बारह, इसमें पूछा गया है निम्न में से किस कवि को संगीत शास्त्र का पूर्ण ज्ञान था एवं जिनके पास तानसेन भी गायन कला सीखने के लिए आते थे? तो किसके पास आते थे गायन कला सीखने तानसेन? तो तानसेन आते थे गोविंद स्वामी के पश्चात पास। तो जो गोविंद स्वामी है ये आपके अष्टछाप के कवियों में प्रमुख स्थान रखते हैं। अगला प्रश्न है तेरह, सबसो हित निष्काम मति वृंदावन विश्राम राधा बल्लभ को हृदय ध्यान मुख नाम पंक्तियों के रचयिता का नाम बताइए। तो जो ये पंक्ति हो जाएगी हित हरिवंश की हो जाएगी। तेरह का सही विकल्प यहाँ पर ब हो जाएगा। अगला प्रश्न है चौदह, कृष्ण काव्य में सर्वाधिक रचना करने वाले कवि कौन है? तो जो कृष्ण काव्य में सर्वाधिक रचना की है तो ये ध्रुवदास के द्वारा की गई है। आपसे ये भी प्रश्न बन सकता है कि जो ध्रुवदास है ये किस काव्यधारा से संबंधित है? तो जो ध्रुवदास होंगे ये कृष्ण काव्यधारा से संबंधित रहे हैं। इसके पश्चात जो कृष्ण काव्यधारा के प्रमुख कवि के तौर पर जाने जाते हैं तो ये सूरदास हो जाएंगे। सूरदास बहुत ही अच्छी तरह से इन्होंने कृष्ण भगवान के चरित्र और वात्सल्य वर्णन किया है। कई कई बार तो ये प्रश्न भी बनता है कि जो वात्सल्य सम्राट किसे कहा जाता है अष्टछाप के कवियों में से, तो ये सूरदास को कहा जाता है। अगला प्रश्न है पंद्रह, इसमें पूछा गया है निम्न में से किस संप्रदाय में निकुंज बिहारी कृष्ण की आराधना की जाती है? तो जो निकुंज बिहारी कृष्ण की आराधना की जाती है ये हरिदासी या सखी संप्रदाय में की जाती है। इसका भी आपने विशेष ध्यान रखना है। कई बार ये प्रश्न बनता है कि जो सखी संप्रदाय का दूसरा क्या नाम है, तो सखी संप्रदाय का दूसरा नाम हरिदासी संप्रदाय है। अगला प्रश्न है सोलह, कुंज केली मीठी है बिरह भक्ति सीठी, ज्यों आग व्यास बिलास राग रस पीबत मिटे हृदय की दाह पंक्तियों की रचयिता कौन होंगे? तो जो ये प्रसिद्ध पंक्ति है इनके रचनाकार हो जाएंगे हरिराम व्यास। विकल्प ए यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है सत्रह, चैतन्य मत या गौड़ीय संप्रदाय का दार्शनिक सिद्धांत कहलाता है। तो ये कहलाता है अचिंत्य भेदाभेद। यहाँ पर जो सत्रह का सही विकल्प ए हो जाएगा। आपसे ये प्रश्न बन सकता है कि जो गौड़ीय संप्रदाय है इसके प्रवर्तक का नाम बताइए। तो ये थे चैतन्य महाप्रभु और ये बंगाल में फला फूला था, इसका भी ध्यान रखिएगा।
अगला प्रश्न है अठारह, धुरी भरे अति शोभित श्याम जू वैसी बनी सिर सुंदर चोरी पद के रचयिता का नाम बताइए। तो ये पद है, इसके रचयिता हो जाएंगे रसखान। तो जो रसखान थे इनका भी कृष्ण भक्ति काव्यधारा के अंतर्गत महत्वपूर्ण स्थान माना जाता है। अठारह का सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, रसखान कृत किस रचना में राधा कृष्ण को माली मालिन के रूप में वर्णित किया गया है? तो ये हो जाएगा प्रेम वाटिका। महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखिएगा। जो प्रेम वाटिका रचना है इसमें राधा कृष्ण को माली और मालिन के रूप में वर्णित किया गया है। स सही विकल्प हो जाएगा यहाँ। बाकी जो अष्टयाम है, सुजान रसखान है, दान लीला है, और ये चारों ही रचनाएं रसखान की हो जाएंगी। अगला प्रश्न है यहाँ पर बीस, कृष्ण के सुदर्शन चक्र का अवतार किसे माना जाता है? तो जो भगवान श्री कृष्ण थे इनके सुदर्शन चक्र का अवतार माना जाता है निम्बार्काचार्य को। तो बीस का यहाँ पर सही विकल्प बी हो जाएगा। तो कुछ ये प्रश्न थे दोस्तों आज की वीडियो में। आप बताइएगा कि आपको ये क्लास कैसी लगी, ठीक है। तो ठीक है, यहीं पर अपनी वीडियो को समाप्त कर देते हैं। आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहे, इसका बहुत बहुत धन्यवाद।